हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दो रेलवे से जुड़ी हुई कंपनी, एक है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन और दूसरी है रेल विकास निगम। देखिए दोनों ही कंपनियों ने आज आग पकड़ी हुई है। IRFC के तो शेयर में 15 से 18 परसेंट की तेज़ी है और रेल विकास में भी 10 से 12 परसेंट की आज तेज़ी देखने को मिल रही है। देखिए जब से मोदी जी ने पार्लियामेंट में खड़े होकर ये बोला था कि पीएसयू से पैसा लगा दीजिए, तब से अगर आप देखो तो जो सरकारी कंपनियां हैं वो भाग रही है, चाहे वो रेलवे से जुड़ी हो, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ी हो, चाहे वो डिफेंस से जुड़ी हो या फिर चाहे वो मेटल से जुड़ी हो, लगातार तेज़ी वहाँ पर देखने को मिल रही है। बातचीत करेंगे इस वीडियो में स्पेसिफिकली हम IRFC और RVNL के बारे में कि भैया लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के लिहाज से ये शेयर कितने इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम IRFC के साथ। 18 परसेंट की तेज़ी है, पैंसठ रुपये पर ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने में देखोगे तो 46 परसेंट का जंप है और एक्चुअली में जो तेज़ी आई है वो पिछले दो दिनों में आई है। पिछले फ्राइडे को आई थी और आज आई है। यहाँ पर फ्राइडे को भी भैया पचास रुपये से पचपन पे ये पहुँचा था और आज तो भैया इसने कमाल ही कर दिया है। बेहतरीन तेज़ी कह सकते हो कि यहाँ पर देखने को मिल रही है। पिछले एक साल में देखोगे तो 200 परसेंट के आसपास का ग्रोथ हो चुका है। पैसा तीन गुना करके दिया है इसने, ठीक है, तीन गुना करके दिया है, डबल से भी ज़्यादा। तो ये बड़ी बात है यहाँ पर और काफ़ी अच्छी रफ्तार देखने को मिल रही है। उसकी सिंपल वजह यही है कि भैया रेलवे के शेयर्स में अभी और बहुत ज़्यादा पोटेंशियल एक्सपेक्ट किया जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से गवर्नमेंट स्पेंडिंग कर रही है रेलवे की तरफ, डेफिनेटली आने वाले दौर में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि रेलवे जो है वो बड़े पैमाने पर चेंज हो रहा है, ट्रांसफॉर्म हो रहा है, ये हम कह सकते हैं। और ये कंपनियां बड़े-बड़े ऑर्डर्स उठा रही है, बड़े ऑर्डर्स उठ-, उठा रही है ये। और IRFC को अगर हम देखें तो भैया ये, ये वो कंपनी है जो रेलवे को फंड करती है। जहाँ तक बात करी जाए कंपनी के बारे में तो इसका जो मार्केट कैप है वो 72,000 करोड़ से भी ज़्यादा का हो चुका है। बहुत जल्दी ये एक लाख करोड़ तक भी चला जाएगा। और जहाँ तक बात करी जाए इनके डिविडेंड की, तो वो भी हालांकि अच्छा पे किया, पिछले साल इसने दो बार पे किया था, इस साल अभी भी अनाउंस करने वाला है और बहुत जल्दी शायद सितंबर में ये कर सकता है। और जहाँ तक इनके नंबर्स देखो तो भाई अच्छे नंबर्स है, चाहे नेट सेल्स की बात करें या फिर चाहे हम इनके प्रॉफिट्स की बात करें, एक हज़ार पाँच सौ पचपन करोड़ से भी ज़्यादा का मुनाफा कर रही है, क्वार्टरली प्रॉफिट है इनका, तो ये अच्छा खासा प्रॉफिट है। और दूसरी बात देखो, IRFC को मैंने पहले भी कहा था कि ये बढ़ने वाला है। रीज़न ये है कि गवर्नमेंट बहुत जल्दी अपना ओएफएस लेकर आ सकती है, क्योंकि 86.36% की होल्डिंग गवर्नमेंट के पास है। हाल फिलहाल में ही गवर्नमेंट रेल विकास निगम को लेकर, लेकर आई थी अपना, ठीक है, और उसके जरिए उन्होंने पैसा जुटाया भी था। इस बार IRFC को लेकर बहुत जल्दी आ सकती है, लेकिन उसके लिए शेयर प्राइस भी अच्छा खासा होना चाहिए, गवर्नमेंट को अच्छा पा-, जो फ़ायदा है वो यहाँ पर मिलना चाहिए और ये होगा।
और यही वजह है कि शेयर भाग भी रहा है। मैंने पहले भी कहा था कि नज़र रखिएगा इस कंपनी के ऊपर, और अब से नहीं, जब से ये शेयर बीस रुपये का था, बाईस पे था, पच्चीस पे था, तीस पे था, पैंतालीस पे था, तब से मैं कह रहा हूँ कि यार खरीदो और भूल जाओ इसको, डरने वाली बात नहीं है, डूबेगा नहीं, क्योंकि रेलवे कभी नहीं डूबने वाली है। रेलवे चलती रहेगी, गवर्नमेंट पैसा डालती रहेगी, अगर, अगर कुछ होगा तो भी इसको तो बचा ली जाने वाली कंपनियां हैं। और अभी भी यहाँ पर फ्यूचर में बहुत बड़े ग्रोथ एक्सपेक्ट करे जा रहे हैं कि भैया गवर्नमेंट भी स्पेंड करने वाली, और ये वो सेक्टर है कि जिसका अभी भी वैल्यू अनलॉक हुआ नहीं है। हालांकि अब हो रहा है, पिछले एक साल से हो रहा है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन अभी भी ये अज्यूम करना मुश्किल है कि ये और कितने बड़े बन सकते, क्योंकि, क्योंकि अगर हम बात करें तो पोटेंशियल तो है ज़्यादा यहाँ पर। पब्लिक के पास ten point forty eight percent की होल्डिंग है, one point fourteen percent F I के पास है, म्यूचुअल फंड के पास zero point seventy seven percent की होल्डिंग है, इंश्योरेंस के पास one point twenty five percent की होल्डिंग है। देखिए अगेन मैं कह दूँ अच्छी कंपनी है, लेकिन बीच बीच में अप्स एंड डाउन्स ये भी दिखाएगी, तो ये न माना जाए कि भैया यहाँ से ये रॉकेट ही बनेंगे, रॉकेट ही बनेंगे, रॉकेट ही बनेंगे, क्योंकि अगर आप देखोगे तो बीस रुपये से जब ये पहुंचा था पैंतीस पे, तो वापस गिरकर ये आया भी था पच्चीस पे, फिर तेज़ी पकड़ी थी पैंतीस पे, फिर वापस गिरकर आया था बत्तीस के करीब, फिर बड़ी तेज़ी इसने दिखाई, ठीक है। तो अभी भी तेज़ी बरकरार है और रहेगी बरकरार, लेकिन बीच में आपको एक बार एक दो बार करेक्शन भी शायद यहाँ पर देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर वो जो करेक्शन होंगे वो बाइंग के अपॉर्चुनिटीज होंगे, वो बाइंग के मौके होंगे, तो नज़र रखिएगा इस कंपनी के ऊपर। रेल विकास निगम की अगर हम बात करने जाए तो भैया रेल विकास निगम भी कंपनी जो है वो ख़राब तो नहीं है। इसका भी अगर हम देखें मार्केट कैप अट्ठाईस हज़ार करोड़ के आसपास का है, और कल मैंने एक शॉर्ट्स भी डाला था इसके ऊपर, रेल विकास निगम के ऊपर, कि भैया इसका मार्केट कैप अट्ठाईस हज़ार करोड़ का है, लेकिन इस कंपनी की जो ऑर्डर बुक है वो साठ हज़ार करोड़ के आसपास की है। तो ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। और जहाँ तक बात करो आप, इनके पी भी अच्छे हैं, करंट रेशियो भी अच्छा है, आरओई भी अच्छा है, मार्जिन भी अच्छा है, हालांकि डेट थोड़े से ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से कंपनी एडजस्ट कर लेगी, खुद को मैनेज कर लेगी। और जहाँ तक डिविडेंड की बात करें तो ये अच्छा खासा डिविडेंड पे आउट शेयर भी है, उसमें कोई शक की बात नहीं है। अच्छा खासा डिविडेंड पे आउट करता है, साल में दो बार डिविडेंड पे आउट करता है। और जहाँ तक इनके नंबर्स भी देखो तो अच्छे लग रहे हैं, ख़राब नहीं है नंबर्स भी इनके, प्रॉफिट भी इनके अच्छे। हालांकि लास्ट कुछ क्वार्टर में इनके जो प्रॉफिट है वो ऑलमोस्ट स्टेटिक हुए, मतलब कि ग्रोथ नहीं आई है। तीन सौ अस्सी करोड़ का तीन सौ अस्सी करोड़ ही रहा, फिर हालांकि डिक्लाइन हो गया तीन सौ साठ करोड़ रहा, फिर तीन सौ चालीस करोड़ रहा, मतलब ग्रोथ नहीं है जो कि चाहिए, ज़रूरी है ये ग्रोथ। लेकिन जिस तरीके से लगातार धड़ाधड़ इनको ऑर्डर पे ऑर्डर मिल रहे हैं, अभी हाल फिलहाल में ही महाराष्ट्र मेट्रो से इनको ऑर्डर मिला है, इसके अलावा वंदे भारत ट्रेन का भी इनके पास ऑर्डर है, इसके बाद चेन्नई मेट्रो का भी इनके पास ऑर्डर है, इसके बाद और भी कई सारे ऑर्डर्स पड़े हैं। इनकी इनकी जो ऑर्डर बुक है वो लगातार बढ़ती जा रही है, स्ट्रांग होती जा रही है, और यही वजह है कि शेयर आपको लगातार तेज़ी दिखाता हुआ नज़र आ रहा है। अगर मैं बात करूं तो भैया आज यहां पर तकरीबन 12% की तेज़ी है। पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो 25% तक भाग चुका है, बहुत शानदार तेज़ी आई है। अगर हम एक साल की बात करेंगे तो तीन सौ पैंसठ परसेंट, तीन सौ अस्सी परसेंट का जंप है। आज अगर हम देखें तो 14% की तेज़ी अब ये दिखा रहा है। जब हमने वीडियो की शुरुआत अगर करी थी तो 10% की तेज़ी थी। अभी ये भैया बहुत बड़ी रफ्तार से भागते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है, काफ़ी अच्छी बात है ये। लेकिन जब भी भागा है अगेन आप इसका चार्ट पैटर्न समझने की कोशिश करना कि धीरे धीरे Buy on Dips की स्ट्रेटजी यहाँ पर अप्लाई करी जा सकती है। कंपनी अच्छी है, बुरी नहीं है। और जहाँ तक बात करी जाए कि एनालिस्ट क्या सोचते हैं इस कंपनी को लेकर, तो कुछ एनालिस्ट की अगर हम रिकमेंडेशन को यहाँ पर देखें तो आदित्य गग्गर है जो कि डायरेक्टर है प्रोग्रेसिव शेयर्स के, उनका ये कहना है कि after the speculation run after the spectacular run up right from the 60 to 140, जो 60 से 140 का रेंज मतलब तेज़ी देखने को मिली, उनका ये कहना है कि अभी जो है वो ट्रायंगुलर फॉर्मेशन में एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है 144 रुपीज़ से, एंड स्ट्रॉन्ग क्लोज जो है वो अभी आपको अबव और मेंशन देखने को मिलेंगे, मतलब ब्रेकआउट पैटर्न अभी भी बरकरार है और 179 रुपीज़ का टारगेट उनकी तरफ से दिया गया है। गौरव बिस्सा जो कि वीपी है इनक्रेड इक्विटीज़ के, उनकी तरफ से भी ये कहा गया है कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन 120 रुपये के आसपास का देखने को मिल रहा है और स्टॉक जो है वो 170 175 रुपये का जो लेवल है वो टेस्ट कर सकता है। तो पॉजिटिव कमेंट्री कई सारे एनालिस्ट की तरफ से यहाँ पर आती हुई नज़र ज़रूर आ रही है। और देखो कंपनी भी अच्छी है, ख़राब नहीं है। दोनों ही कंपनी की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, किसी एक कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ, दोनों ही कंपनी की बात कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, Buy on Dips की स्ट्रेटजी अप्लाई करी जा सकती है यहाँ पर। रेलवे का मुझे लगता है कि भैया दमखम है, रेलवे में दमखम है और कहीं ना कहीं अच्छा खासा परफॉर्मेंस फ्यूचर में भी आपको देखने को मिलेगा और पास्ट में ऑलरेडी हम देख ही चुके हैं। तो नज़र रखें इन दोनों ही कंपनियों के ऊपर, अच्छी खासी तेज़ी इसने दिखाई ज़रूर है। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जिनमें से एक है कि जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो आप ट्रैक कर सकते हो कि क्या खरीदा क्या बेचा है इन्होंने। और ये वही लोग हैं जो शेयर बाज़ार में बड़े-बड़े गेम खेलते हैं। इनके पोर्टफोलियो में कई बार आपको पेनी स्टॉक भी देखने को मिलेंगे, ऐसे शेयर्स भी देखने को मिलेंगे जिसका नाम तक आपने सुना नहीं होगा। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल वगैरह पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IRFC और RVNL दोनों कंपनियों के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसको अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करते हो तो वो भी लिख के ज़रूर बताइएगा। Thank you.